प्यारे बच्चों इस वीडियो में प्लस वन क्लास के मैच सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर 7 पर्मूटेशन और कम्बिनेशन की एक्सराइज 7.4 कर रहे हैं यहां पे हमारा स्टार्ट होता है पार्ट कम्बिनेशन अभी तक हमने पर्मूटेशन किया अर्रेंजमेंट किया अब माल लीजिए हमारे पास तीन प्लेयर हैं A, B and C और हमें टीम बनानी है टैनिस प्लेयर की लेकिन दो बंदों की बनानी है हमने तो क्या बन सकता है A, B, A, C, B, C बट हम तो पर्मूटेशन में तो हम क्या कर सकते थे B, A, B करते थे हमारे पास C, A भी होता था और C, B, B और B, A की तो टीम है पहले A को चुल लो B को चुल लो ये टीम तो सहीं में रहेंगी ये दोनों टीम सहीं रहेंगी और ये दोनों टीम सहीं रहेंगी इट मिन्स कंबिनेशन में हमारे पास order important नहीं है order important नहीं है दूसरा माल लीजिए एक party में हमारे पास 10 महमान है देरा 10 guests आपस में shake hand करते हैं माल लीजिए जो A है वो B के साथ hand shake कर रहा है तो B भी तो A के साथ कर रहा है वहाँ पे order important नहीं है वहाँ combination क्या होगा अगर हमारे पास 10 है 10 में से कितने 2 हमने क्या करने है arrange करने taken we have to arrange 10 objects taken 2 at a time this is called combination और हम एक formula पे drive यहाँ पे इसका जो formula drive हो रहा है वो है NCR N objects में से taken R at a time इसको ऐसे denote किया जाता है माल लीजिए हमारे पास 3 है यहाँ पे हमारे पास N की value 3 है and R की value 2 है 3 में से हमने 2 objects ले लिए उनको हमने arrange करना है क्या हुआ हमारे पास कितने case I 3 I that means NCR that means 3C2 which is equal to 3 which is equal to 3 अभी इसको हम drive भी करेंगे चिंता मत किजिए अगर हमें इनको permutation अगर हमारे पास permutation होता तब हमारे पास क्या होता that means 3P2 की जो value होती तब हमारे पास कितने case होते 6 case ही तो होते 6 case means अगर मैं 3P2 लेता तो यह क्या होता 3C2 into जितने भी लिये थे हम उसको उतने ही factorial से multiply कर दीजिए यह हमारे पास total यह कितने case आ रहे हैं 3 आ रहे हैं उनको 2 factorial means 2 से multiply कर देंगे तो कितना case आ जाएगा हमारे पास 6 आ जाएगा it means हमारे पास NPR की जो value होती है NPR that is equal to NCR into R factorial यह बहुत important है NPR अगर हमारे पास permutation लेना है that means हमने उनका combination लेके उनको R factorial से क्या कर दीजिए multiply कर दीजिए N factorial यहां sorry NPR की अगर मैं बात करूं तो हमारे पास NPR का formula क्या था that is N factorial upon N minus R factorial which is equal to NCR NCR into R factorial so NCR की value में यहां पे लेना चाहता हूं हमारे पास formula बन जाएगा NCR की value यहां R factorial को divide कर दीजिए that is N factorial upon N minus R factorial into R factorial R factorial यहां पे जाके क्या हो गया? divide हो गया तो यह हमारा formula drive हो गया किसका combination का N object में से taken R at a time that is N factorial upon N minus R means N factorial N minus R factorial divided by R factorial बड़ाई simple सा यहां पे कुछ values होंगी जो use होंगी formula अगर हम कहते हैं NCR N, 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 N object में से N के N ही select करने हैं हमने 3 में से 3 की एकी team बनानी होती तो कितना होता? 1 होता N, C, N की value हमारे पास क्या होती है? 1 होती है put भी करके अगर हम देखने N, C, N का मतलब हमारा क्या बनेगा? N factorial divided by N minus N factorial और into हमारे पास क्या होगा? N factorial या उपर भी N factorial N minus N 0 factorial 0 factorial की value 1 होती है into N factorial cancel that is 1 यह बड़ा important है अगर मैं second result लेना चाहूं N, C, 0 आप N object में से 0 को arrange करना चाते हैं हम arrange यह नहीं करना चाते हैं तो हमारे पास एकी तरीका सबको छोड़ दीजिए So N, C, 0 is also 1 चेक करके देखिए यहाँ पर हम बात करें N factorial upon N minus 0 factorial divided by 0 factorial 0 factorial is 1, N minus 0 N factorial cancel होगे हमारे पास value क्या रहेगी? 1 रहेगी N, बहुत important बहुत important इसको आप learn कर लीजिए कि N, C, R is equal to N, C, N minus R N में से R को arrange कर लीजिए या N में से N minus R जो बच्चे हुए हैं उनको arrange करेंगे तो हमारे पास value क्या आएगी? Same आएगी क्या एक बार चेक कर लें? N, C, R की जो value होगी वो क्या होगी हमारे पास? N, C, R that is N factorial divided by N minus R factorial into R factorial हमारे पास यह value बन की N, C, R की solve करते हैं N factorial divided by N minus N यह क्या हो जाएगा? Plus का R factorial into N minus R factorial यही है हमारे पास formula तो this is N factorial divided by N से N cancel हो गया that means R factorial into N minus R factorial यह same ही तो आ रही है इसलिए अगर हमें कोई कहे जैसे 10, C, 3, 10 में से 3 को arrange करना हो वो equal होगा 10, C, 7 के 10, C, 3 is equal to 10, C, 7 उनका combination क्या होगा? Equal होगा and the fourth part is यह बहुत important है यह भी अगर हमारे पास N, C, A N, C, A is equal to N, C, B है अगर हमारे पास A का arrangement combination जो है N में से वो B object के combination के equal है then either first part either A is equal to B या तो A और B equal होगी N में से 5 है, 6 है, equal है और second और A plus B is equal to N होगा A plus B यहाँ पे देखिए अगर यहाँ से मैं देखूँ यह 3 और 7 equal नहीं है अगर मैं 3 और 7 को add करूँगा तो 3 plus 7 किसके equal आ रहा है? 10 के equal आ रहा है दो ही बाते होगी either A is equal to B और A plus B is equal to N के यह 4 के 4 result बहुत important है यूज होंगे और एक आपका जो यह formula है यह वाले दोनों formula अच्छे से learn कर दीजिए बहुत ही important topic है बहुत ही आसान सा topic है यह था हमारे पास अब हम इसकी theorem करेंगे exercise 7.4 की थोरम कर रही है थोरम 6 NCR plus NCR minus 1 is equal to N plus 1CR के equal अगर मैं simple C wording में अगर कहूं माल लीजिए हमारे पास 10 object है 10C लैट इस इस 3 N plus 10C2 10C3 हमने arrange करने है 10 में से 3 object and 10 में से 2 object अगर हमने arrange करने है that is equal to 11C3 के equal होगा यह यह हमारे पास थोरम कह रही है चल यह left hand side लेते हैं यह equal होता है यह नहीं होता है बहुत important part है आगे use होगा आपके questions में NCR left hand side लिया मैंने NCR plus NCR minus 1 क्या किया था हमने फार्मूला क्या था हमारा N factorial divided by R factorial into N minus R factorial plus this is N factorial divided by R minus 1 factorial into N into N minus minus करेंगे यह R और 1 किसका हो जाएगा plus का हो जाएगा अब check करते हैं N factorial common है बट यहाँ पे देखे यह R factorial यह R minus 1 है अगर यह 3 है तो यह 2 यह चोटे वाला कौन सा है यह है इसको इसके root में ले आएए यहाँ पे हमारे पास यह बड़ी value है यह चोटी value है इसको solve कर लीजिए तो क्या बन जाएगा हमारे पास N factorial मैं इसको कैसे लिख सकता हूँ R into R minus 1 factorial इसको लिखा मैंने यह चोटा ही है इसको as it is रहने दीजिए N minus R factorial plus of N factorial divided by R minus 1 factorial common लेने लाइग हो गया यहाँ पे हम एक value अलग कर लेते है N minus R plus 1 और इससे पिछे वाली value N minus R factorial 1 minus कर रहा हूँ तो इसमें से अब यह भी हमारे पास common लेने लाइग हो गया सब में common value क्या होगी N factorial divided by R minus R minus 1 factorial into N minus R factorial यह दोनों हमारे पास common होगी उपर से N factorial यहाँ पे क्या बचा 1 यहाँ पे दोनों value common होगी upon R plus N factorial बाहर हो गया यह दोनों common होगी क्या बचा 1 upon N minus R plus 1 LCM ले लिजिए N factorial upon R minus 1 factorial into N minus R factorial LCM लेंगे तो R into N minus R plus 1 क्या बन जाएगा ये value हमारे पास N minus R plus 1 N plus का R हो गया यहां से value क्या होगी R से R cancel होगी value देखिए क्या बन गी हमारे पास N factorial यहां क्या बच रहा है N minus 1 बच गया N plus 1 divided by this is R minus 1 factorial एक R यहां पे है R minus 1 into R ले रहा हूँ मैं यहां पे ठीक है और यहां से value हमारे पास क्या हो रही है N minus R factorial into N minus R plus 1 अब हमारे पास यहां पे value क्या बन जाएगी N plus 1 N factorial यहां 1 से लेके N factorial उसे एक value और next होगी that is N plus 1 factorial divided by यहां पे R minus 1 से आगे R it will become R factorial और यह value क्या बन जाएगी हमारे पास N minus R plus 1 का factorial क्या बन गया this is N plus 1 C N plus 1 में से C क्या R factorial R factorial है N plus 1 minus R N plus 1 C R यही हमारे पास क्या था right hand side था तो बहुत important आपका यह result है ठीक है बहुत यसान है चलिए इस वीडियो में इतना ही आप इसका screenshot ले सकते हैं इस वीडियो में इतना ही next video में एक लिए questions के साथ फिर मिल दें तब तक के लिए जय हैं जय आपाइग